दोस्तों जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा कि मैंने बहुत ही स्टाइलिश कस्टम फॉन्ट को ऐड किया है, जिससे हमारा जो थंबनेल है वो काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल लगता है। अगर आप भी अपने यूट्यूब वीडियोज़ के लिए एक प्रोफेशनल थंबनेल को बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको स्टाइलिश फॉन्ट को यूज करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप पिक्सल लैब के फॉन्ट के अंदर जाते हैं तो वहाँ पर आपको उतना स्टाइलिश कोई भी फॉन्ट नहीं दिखाई देता है। नॉर्मलाइज फॉन्ट आपको दिखाई देते हैं जो उतना ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं लगते हैं। तो दोस्तों टेंशन मत लो, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि how to add custom font in pixellab. लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप ऐसे यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों आपको इसके लिए अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है the font. तो दोस्तों मैं सिंपल से यहाँ पे टाइप कर देता हूँ the font और इसके बाद में सर्च वाले बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे सामने बहुत सारी वेबसाइट दिखाई दे रही है। सिंपल सा आपको पहले वाले वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस नज़र आएगा। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ। दोस्तों आपके सामने सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगर आप किसी भी फ़ॉन्ट का नाम जानते हैं तो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और टाइप करने के बाद आपको उसे सर्च कर लेना है। अगर आप नहीं जानते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इनमें से कोई भी ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो उस तरीके से आपके सामने फ़ॉन्ट आपके सामने दिखाई देंगे। तो दोस्तों मैं सिंपल से बेसिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारे बेसिक फ़ॉन्ट हैं वो आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन बेसिक फ़ॉन्ट दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इनसे भी अच्छा फ़ॉन्ट को यूज़ करना चाहते हैं तो आपको सिंपल सा ऊपर चले आना है और इसके बाद में फॉरेन लुक पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उससे भी बेहतरीन फ़ॉन्ट दिखाई दे रहे हैं। और आपको नीचे चले आना है और यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे पेज दिखाई दे रहे हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, मतलब बहुत सारे पेज दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इनमें से किसी भी पेज पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों इससे भी बेहतरीन फ़ॉन्ट आपको दिखाई देंगे। अगर आप इनमें से कोई भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके बगल में दोस्तों यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ, डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये फिर से डाउनलोड करने के लिए बोलेगा और आपको यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये फ़ॉन्ट डाउनलोड हो जाएगा। अब दोस्तों आप इसे ऐसे यूज नहीं कर सकते हो, इसके लिए आपको थोड़ी सी सेटिंग करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन में फाइल मैनेजर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपका जो फ़ॉन्ट डाउनलोड हुआ था आपको उसे सर्च कर लेना है। तो दोस्तों मैं सिंपल से यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। जैसे मैं सर्च करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा डाउनलोड वाला फ़ॉन्ट था वो हमारे सामने दिखाई दे रहा है। सिंपल से आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीचे की तरफ एक्सट्रैक्ट ऑल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद आपको सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है कि फ़ोन स्टोरेज वाले ही ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने पहले से ही एक नया फ़ॉन्ट का ऑप्शन बना दिया है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक्सट्रैक्ट here का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपल से मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँगा और इसके बाद में दोस्तों सही के बटन पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारी फाइल है वो एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। अब इसके बाद में आपको अपने फ़ोन में पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि न्यू टेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ़ॉन्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि माई फ़ॉन्ट्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद टी प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद में आपको फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर जो हमने उस फ़ॉन्ट को एक्सट्रैक्ट किया था वो वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपल से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको इसे टिक कर देना है। टिक करने के बाद ऐड सेलेक्टेड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको इस पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद में ओके के बटन पे क्लिक कर सकते हैं। और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो फ़ॉन्ट है वो किस तरीके से दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस तरीके से आप अपने किसी भी कस्टम फ़ॉन्ट को वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर ऐड कर सकते हैं और अपने यूट्यूब वीडियोज़ के लिए एक प्रोफेशनल थंबनेल को बना सकते हैं। I hope दोस्तों आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। और अगर आप अपनी वीडियो को एक प्रोफेशनल तरीके से एडिट करना चाहते हैं तो उस पर मैंने एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट बना के रखा है, ऊपर आई बटन में दे दूंगा, वहां से आप अपने यूट्यूब वीडियोज़ के लिए प्रोफेशनल एडिटिंग कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसको लाइक कर देना, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना कि ये वीडियो कैसी लगी और अगले किस टॉपिक पर चाहिए। और अगर आप ऐसे यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी और आप उसको देख सकेंगे। तब तक के लिए चलते हैं दोस्तों, बाय बाय।